आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Redmi या फिर Mi के फ़ोन से यहाँ पर अगर वीडियो कॉल नहीं हो रहा है या फिर अगर आपको वीडियो कॉल करने में किसी टाइप की एरर, किसी टाइप की प्रॉब्लम आ रही है तो प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए अपने फ़ोन में आपको सबसे पहले डायलर को ओपन करना है। तो यहाँ पर अब हर किसी Redmi के नए फ़ोन में गूगल डायलर आता है, तो यहाँ पर गूगल डायलर को आप ओपन करिए। ओपन करने के बाद ऊपर आपको राइट साइड में थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि तीन डॉट पर क्लिक करके एक सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आएगा जनरल में एक्सेसिबिलिटी, इस पर आप क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आपको मिलेगा टी टी वाई मोड। यहाँ पर इस पर क्लिक करके आपको एक ऑप्शन मिलेगा टी टी वाई ऑफ, तो यानी कि टी टी वाई मोड को आप ऑफ कर दीजिए। ऑफ करने के बाद अब आपको अपने फोन के डायलर पर क्लिक करके रखना है। ऐप इन्फो का ऑप्शन आएगा, ऐप इन्फो पर क्लिक करिए। क्लियर डेटा का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके करिए। उसके बाद अपने फोन में सेटिंग्स में जाइए, नीचे स्क्रॉल करके आएगा एक ऐप्स का ऑप्शन, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा मैनेज ऐप्स, इस पर क्लिक करके आपको यहां पर ऊपर सर्च करना है। यहां पर टाइप करिए फोन सर्विस, क्लिक करिए। उसके बाद नीचे फोर्स स्टॉप करिए, ओके करिए, क्लियर डेटा करिए, क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके करिए और उसके बाद अपने फोन को आप बंद करके चालू कर लीजिए और आपकी वीडियो कॉलिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।